sathiyon namaskar, hamare channel Raman Vidyarthi main aapka bahut bahut swagat hai। मैं लिखना सीखें के आज के इस वीडियो में हम ओ की मात्रा वाले कुछ शब्द लेकर आए हैं। हिंदी की ओ की मात्रा इस तरह लिखी जाती है और अंग्रेजी में उसी ओ की मात्रा को लगाने के लिए ओ अक्षर का इस्तेमाल करते हैं। बहुत ही सरल है क्योंकि ओ की जगह ओ ही लिखा जाएगा। तो यहाँ पर हमने हिंदी के शब्द लिखे हुए हैं यहाँ और यहाँ पर हमने अंग्रेजी के बड़े अक्षरों में इन्हीं शब्दों को अंग्रेजी में लिखा हुआ है और यहाँ पर हम आपको छोटी अंग्रेजी में लिखना सिखाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला हमारा शब्द है गोपी। गोपी के लिए जी ओ पी I गोपी। जी से गा और ओ की मात्रा लगाने के लिए ओ अक्षर का इस्तेमाल करते हैं, तो हो गया जी ओ पी I गोपी। तो लिखेंगे हम लोग छोटी अंग्रेजी में। आप भी हमारे साथ साथ लिखने का अभ्यास करते रहें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। जी ओ पी I गोपी। और अगला शब्द हमारा है मोती। एम ओ टी I मोती। लिखेंगे एम ओ टी I मोती। अगला शब्द है योगी। वाई ओ जी आई योगी। लिखेंगे वाई ओ जी आई योगी। ठीक है। अगला शब्द हमारा है धोनी। डी एच ओ धो एन आई नी धोनी। लिखेंगे डी एच ओ एन आई धोनी। ठीक। अगला शब्द हमारा है शोभा। एस एच ओ शो बी एच ए भा। लिखेंगे हम लोग एस एच ओ शो और बी एच ए भा शोभा। और अगला शब्द हमारा है Modi. M O D I Modi. M O D I Modi. और अगला शब्द हमारा है कोमल। के ओ को एम ए म और एल से ला कोमल। लिखेंगे छोटी अंग्रेजी में के ओ एम ए एल कोमल। ठीक। और अगला शब्द हमारा है रोशनी। आर ओ रो एस एच ए श एन आई नी रोशनी। आर ओ एस एच रोश ए एन आई रोशनी। ठीक है। और अगला शब्द हमारा है Goyal. Ji O Y A L Goyal. Ji O Y A L Goyal. ठीक। और अगला शब्द हमारा है भोजन। बी एच ओ भो और जे ए ज एन से ना भोजन। लिखेंगे बी एच ओ भो जे ए एन भोजन। और अगला शब्द हमारा है रोहित। आर ओ रो एच I ही और टी से त रोहित। ठीक है। लिखेंगे छोटी अंग्रेजी में R O H I T Rohit. और अगला शब्द हमारा है बोतल। बी ओ बो टी ए त और एल से ला बोतल।
B O T A T A L, ठीक है, बोतल। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जिसमें हम लोगों ने Hindi_ko_angreji_me_likhna sikhen के अंतर्गत ओ की मात्रा वाले शब्दों को लिखने का अभ्यास किया। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो लाइक कर देना हमारे इस वीडियो को और हमारे चैनल Ramann Vidhyarthiii को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय हिंदी।